आज हम बात करने वाले हैं Whatsapp में स्क्रीनशॉट कैसे ले सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसके लिए अपने फ़ोन में Whatsapp को ओपन करिए। अब जिस पेज का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं उस पेज पर आने के बाद अपने फ़ोन का पावर बटन, जिससे कि आप स्क्रीन को ऑन ऑफ करते हैं, और वॉल्यूम माइनस यानी कि जिससे आप साउंड को कम करते हैं, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करिए यानी कि एक साथ दबाइए और आपका स्क्रीनशॉट कंप्लीट हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर अगर आप चाहते हैं किसी के स्टेटस का स्क्रीनशॉट लेना और उस स्टेटस को अपने स्टेटस पर अपलोड करना, तो इसके लिए ऊपर स्टेटस पे क्लिक करेंगे। जिसके स्टेटस का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं उसके स्टेटस को ओपन करिए। अब सेम पावर बटन और वॉल्यूम माइनस बटन को एक साथ प्रेस करिए और उसके बाद आपका स्क्रीनशॉट कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपके फ़ोन में थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट सपोर्टेड है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब यहाँ पर उसके बाद अगर आप इसे अपने स्टेटस पर लगाएंगे तो गैलरी में जाइए, स्टेटस का जो स्क्रीनशॉट है उसे ओपन करिए, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करिए, क्रॉप पे क्लिक करिए और इमेज को क्रॉप करिए। इस टाइप से जितना फ़ोटो स्टेटस में होगा उसे आप क्रॉप कर सकते हैं। अगर आप ऐसे ही अपलोड कर देंगे तो जिसका ये स्टेटस है उसका नाम आ जाता है। तो यहाँ पर जो आपके काम की इमेज है उसे क्रॉप करेंगे और नीचे राइट पे क्लिक करिए, ऊपर सेव का जो ऑप्शन आएगा इस पे क्लिक करेंगे, स्टेटस सेव हो जाएगा, यानी कि जो इमेज है वो सेव हो जाएगी। अब Whatsapp में जाएंगे, my status पे क्लिक करके इस रिसेंट वाली फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और इसे सेंड कर देंगे और देख सकते हैं आप अपना इसे स्टेटस इस टाइप से लगा सकते हैं। जिसका ये स्टेटस है उसका नाम नहीं आया है और सिंपली आप इस तरह से अपने स्टेटस को लगा सकते हैं किसी के स्टेटस का स्क्रीनशॉट लेकर। तो इस तरह से आप Whatsapp में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।